Hi guys, welcome to current affairs. स्वागत है आपका आज के करंट अफेयर की क्लास में current affairs के चैनल पर। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप कर सकते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब। चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त इस बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आप हमारी कोई भी लेटेस्ट अपलोड मिस ना करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आपको मिलेगा क्या इस चैनल पे। तो वीडियो इस चैनल पे मिलेंगे आपको daily current affairs के, monthly current affairs के और weekly current affairs के। तो आप हमें कर सकते हैं फॉलो फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम और ट्विटर पर डेली अपडेट्स के लिए। इस वीडियो को लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आप हमारी कोई भी लेटेस्ट अपलोड को मिस ना करें। चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं आज का क्वेश्चंस हम लोगों के पास क्या-क्या है। सो, आज का पहला क्वेश्चन जो है हमारे पास वो है, where will the Indian Navy host Milan a multilateral naval exercise in March 2020? March 2020 में भारतीय नौसेना बहुपक्षीय नौसैनिक अभ्यास मिलन की मेज़बानी कहाँ करेगा? तो ये मेज़बानी जो है इंडियन नेवी करने वाला है विशाखापट्टनम में। भारतीय नौसेना मार्च 2020 में विशाखापट्टनम में बहुपक्षीय नौसैनिक अभ्यास मिलन की मेज़बानी करेगा। द्विवार्षिक अभ्यासों की मिलन श्रृंखला जो 1995 में शुरू हुई थी और अंडमान निकोबार कमांड एएनसी में पिछले साल तक संचालित की गई थी, पहली बार पूर्व नौसेना कमान ईएनसी मुख्य भूमि पर आयोजित की जाएगी। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, which of the following banks has signed an agreement in August 2019 to invest USD 23 million in a debt instrument being issued by GIRL? निम्नलिखित में से किस बैंक ने GIRL द्वारा GRIL द्वारा जारी किए जा रहे ऋण संसाधन में 23 मिलियन अमेरिकी डॉलर निवेश करने के लिए अगस्त 2019 में एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? सो ये हस्ताक्षर करने वाली है एशियन डेवलपमेंट बैंक, जिसको पॉपुलरली एडीबी के नाम से भी जाना जाता है। तो GRIL द्वारा जारी किए जा रहे डेट इंस्ट्रूमेंट में एशियाई विकास बैंक यानी कि एडीबी ने 23 मिलियन डॉलर अमेरिकी, तेईस मिलियन अमेरिकी डॉलर निवेश करने के समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। यह राशि GR infra projects limited GRIL को नए भवन के उपकरणों की खरीद के माध्यम से भारत में सड़कों और राजमार्गों के निर्माण को बढ़ाने में मदद करेगी। GRIL भारत में एक इंजीनियरिंग, खरीद और निर्माण कंपनी है। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Where will the fifth meeting of India Nepal joint commission will be held? Bharat Nepal संयुक्त आयोग की पांचवी बैठक कहाँ आयोजित की जाएगी? सो ये आयोजित की जाएगी काठमांडू में, जो कि नेपाल की राजधानी है।
भारत नेपाल संयुक्त आयोग की पांचवी बैठक अगस्त 2019 को काठमांडू में होगी। विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर और नेपाल के विदेश मंत्री प्रदीप कुमार ग्यावली बैठक की सह अध्यक्षता करेंगे। भारत नेपाल संयुक्त आयोग की स्थापना जून 1987 में हुई थी और इसकी बैठक में नेपाल भारत बारी बारी से आयोजित की जाती है। सो बेसिकली 1987 के बाद से 2019 में ये पांचवी बार है जब इसकी बैठक आयोजित की जाएगी। बेसिकली विदेश मंत्री जो होते हैं दोनों देशों के, वो इस आयोग बैठक में जो है मतलब होस्ट करते हैं, एक साथ होस्ट करते हैं इसको। हर साल मतलब जब भी ये मीटिंग्स होती है, जैसे इस बारी काठमांडू में हो रही है तो अगली बारी जो है ये इंडिया में होगी। जब भी अगली बार ये मीटिंग होगी वो इंडिया में होगी। सो बारी बारी में भारत और नेपाल का, क्योंकि ये दोनों ही देश इसमें हैं और तो इन दोनों देशों में ये जो मीटिंग है वो आयोजित की जाती है। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Who won 300 meter race at the athletic Mintic Rytr event in Czech Republic on August 2019? किस महिला ने अगस्त 2019 को चेक गणराज्य में एथलेटिक मिंकिट राइटर इवेंट में 300 मीटर की दौड़ में स्वर्ण पदक जीता? सो, बताने की ज़रूरत तो नहीं है, पर फिर भी हिमा दास इसका आंसर है। हिमा दास और मोहम्मद अनस ने 300 मीटर दौड़ में चेक गणराज्य में एथलेटिक मिंटिक राइटर इवेंट में एक एक स्वर्ण पदक जीता। पिछले महीने से यूरोपीय दौड़ में 2019 में हेमा का ये छठवां स्वर्ण है। राष्ट्रीय रिकॉर्ड धारक अनस पहले ही सितंबर अक्टूबर 2019 में दो बार आयोजित होने वाले विश्व चैंपियन के लिए 400 मीटर की स्पर्धा के लिए क्वालिफाई कर चुके हैं। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. In August 2019 where did people gather to commemorate the loss of glacier skull? August 2019 में ग्लेशियर स्कल के नुकसान को देखने के लिए लोग कहाँ एकत्रित हुए? सो ये लोग एकत्रित हुए आइसलैंड में। आइसलैंड में आपको बता दूं पूरी तरीके से बर्फ़ से ढका हुआ है, जनसंख्या बहुत ही कम है वहाँ पे। वहाँ पे ग्लेशियर्स जो है धीरे धीरे पिघल रहे हैं और नुकसान हो रहा है। आइसलैंड में लोग ग्लेशियर स्कल के नुकसान को मनाने के लिए इकट्ठा हुए, जिसे आधिकारिक तौर पर 700 साल की उम्र में दो सौ दो हज़ार चौदह में मृत घोषित कर दिया गया था। ग्लेशियर को आधिकारिक तौर पर आइसलैंड मौसम विज्ञान कार्यालय द्वारा मृत मृत घोषित कर दिया गया था, जब इसे स्थानांतरित करने के लिए पर्याप्त मोटी परत इसकी नहीं थी। एक बार ग्लेशियर जो बर्फ के एक छोटे से पैच में सिमट गया था। लोग एक पट्टिका रखेंगे जो भविष्य के लिए एक पत्र लेके जाता है। सो बेसिकली अब पूरी तरीके से ये ध्वस्त हो रहा है। 2014 में ही वैज्ञानिकों ने इसे मृत घोषित कर दिया था, मतलब उसमें कोई डेवलपमेंट्स नहीं थे।
लोग जो हैं अब इसको लास्ट टाइम इसको देखने के लिए पहुँचे और सारे अपनी अपनी तरीके से इसकी यादों को समेट रहे थे ताकि आगामी जो जनरेशन्स हैं उनको पता चल सके कि यहाँ पे ऐसा कुछ था। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Where will the first central institute of chemical engineering and technology C I C E T will be set up? Chemical engineering and technology C I C E T का पहला केंद्रीय संस्थान कहाँ स्थापित किया जाएगा? सो ये स्थापित किया जाएगा गुजरात में। केंद्रीय रसायन और उर्वरक राज्य मंत्री मनसुख मांडविया ने घोषणा की कि गुजरात में पहला केंद्रीय रासायनिक इंजीनियरिंग और प्रौद्योगिकी संस्थान सी आई सी ई टी स्थापित किया जाएगा। उन्होंने कहा कि राज्य को देश का पहला C I T C E T Vatva या सूरत में मिलेगा। उन्होंने अहमदाबाद में central institute of plastic engineering technology CIPET में नवनिर्मित लड़क लड़कों और गर्ल्स हॉस्टल का उद्घाटन भी किया। सो बेसिकली आपको पता होना चाहिए कि केंद्रीय रसायन और उर्वरक राज्य मंत्री जो हैं मनसुख मंड मंडाविया हैं और इन्होंने घोषणा की है कि सी आई सी ई टी जो कि केमिकल इंडस्ट्री होगी ये जो है अहमदाबाद नहीं तो सूरत में मिलेगी, ये वातवा या सूरत में पाई जाएगी, मतलब वहाँ पे शिलान्यास होगा, वहाँ पे ये कॉलेज बनेगा। और central institute of plastic engineering का जो गर्ल्स और बॉयज़ हॉस्टल है, बेसिकली प्लास्टिक के ऊपर रिसर्च के लिए ये कॉलेज बनाया गया है, इंजीनियरिंग कॉलेज है, मतलब ये भी एक नया कोर्स है इंजीनियरिंग का, तो वहाँ पे गर्ल्स और बॉयज़ हॉस्टल का उद्घाटन भी इन्होंने किया। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Where did President President Farm President Ramnath Kovind inaugurated the underground bunker museum in August 2019? राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने अगस्त 2019 में भूमिगत बंकर संग्रहालय का उद्घाटन कहाँ किया? सो ये उद्घाटन हुआ है मुंबई में। प्रेसिडेंट रामनाथ कोविंद ने अगस्त 2019 को मुंबई के राजभवन में भूमिगत बंकर संग्रहालय का उद्घाटन किया। पंद्रह हजार वर्ग फुट के भूमिगत बंकर संग्रहालय में आभासी वास्तविकता बूथ है जिसमें आगंतुक 19वीं शताब्दी की यात्रा कर सकते हैं। 19वीं शताब्दी में दुश्मन के जहाज़ों के पास तोपों को चलाने के लिए यह बंकर बनाया गया था। संग्रहालय को आम जनता के लिए बाद में 2019 में खोला जाएगा। तो उद्घाटन हो चुका है बट कुछ काम बाकी है अभी भी। सो पब्लिक के लिए अभी तक तो ओपन नहीं है, हो सकता है लेट 2019 यानी आखिरी आखिरी साल के आखिर आखिर में इसको पब्लिक के लिए खोल दिया जाए। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Where did union HRD minister Ramesh Pokhriyal Nishank inaugurated an international conference on teacher education in August 2019? केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने अगस्त 2019 में शिक्षक आ, के शिक्षा पर आ, आधारित एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया? सो ये उद्घाटन हुआ है नई दिल्ली में। केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल ने निष्कंक एक नई दिल्ली नई दिल्ली में इसका उद्घाटन किया, जो कि शिक्षक की शिक्षा शिक्षा पर एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का मतलब ये एक अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन है। राष्ट्रीय शिक्षा परिषद द्वारा दो दिवसीय कार्यक्रम का आयोजन 1995 में पहली बार किया गया था।
जो कि रजत जयंती समारोह था इसका। मंत्रालय 22 अगस्त 2019 को शिक्षक प्रशिक्षण के लिए दुनिया की सबसे बड़ी परियोजना शुरू करेगा। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Raisins has recently signed dash Bollywood actor as their brand ambassador. Raisin ने हाल ही में बॉलीवुड अभिनेता अपने को डैश को अपना ब्रांड एम्बेसडर साइन किया है। सो ये है भूमि पंडरेकर। रेजिन्स ने हाल ही में अभिनेत्री भूमि पेडनेकर को अपना ब्रांड एम्बेसडर साइन किया है। सूरत स्थित यह ब्रांड पूरे भारत में 160 से अधिक दुकानों में मौजूद है। अगस्त 2018 में किशमिश को लॉन्च किया गया था और ये अमेजन के और मिंट्रा पर भी मौजूद है और अपनी वेबसाइट www.raisinglobal.com पर भी बिकता है। चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं अगला question. Vice President M Venkaiah Naidu held a talk with Lithuanian President dash in August 2019। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने अगस्त 2019 में लिथुआनियाई राष्ट्रपति डैश के साथ वार्ता की। सो इनका नाम है गितानस नौसीदा। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने 17 अगस्त 2019 को लिथुनियाई लिथु लिथुआनियाई राष्ट्रपति गितानास नौसेदा के साथ वार्ता की। उन्होंने द्विपक्षीय संबंधों के महत्वपूर्ण पहलुओं के साथ साथ वैश्विक और क्षेत्रीय मुद्दों पर भी दोनों के बीच में चर्चा हुई। उपराष्ट्रपति लिथुआनिया, लताविया और एस्टोनिया पा के पाँच दिवसीय यात्रा पर रहे, जो भारत से तीन बाल्टिक देशों की पहली उच्च स्तरीय यात्रा है। So yes guys, that's it for today. Now it's time for question of the day. आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, where did Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal inaugurated the first ever CNG fuel station of the state? Assam के मुख्यमंत्री सर्बानंदा सोनोवाल ने राज्य के पहले सीएनजी स्टेशन का उद्घाटन कहाँ किया? तिनसुकिया, पूना, धुबरी या डिब्रूगढ़? इन चारों में से कोई एक है आंसर। जिसका आंसर, जिसको भी आंसर आप लोगों को पता है, जल्दी से कमेंट सेक्शन में आंसर लिख दीजिए। अगर आंसर नहीं पता है तो कल की वीडियो देख लीजिए। कल की वीडियो में इस क्वेश्चन को अच्छे से डिस्कस किया है, साथ ही साथ और भी ढेर सारे क्वेश्चंस आपको कल की वीडियो में मिल जाएंगे। So thank you so much guys for watching. PDF description box में है, ज़रूर से ज़रूर डाउनलोड कर लीजिएगा। पीडीएफ बिल्कुल फ्री है, सो डाउनलोड करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आप रिवीजन में आपकी कोई कमी ना छूट जाए, क्योंकि एग्जाम्स बहुत जल्दी पास आ रहे हैं। सो गाइस, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए जल्दी से, शेयर कर दीजिए जल्दी से। पसंद आई होगी video I am sure. So like करने में कंजूसी क्यों करते हैं, चलिए जल्दी से लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। और आप हमसे जुड़ सकते हैं ऑनलाइन ऑफलाइन किसी भी माध्यम से। हमारा ऑनलाइन नंबर आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा। किसी भी ऑनलाइन क्वेरीज के लिए feel free to WhatsApp us. We will try to answer you as soon as possible. So thank you so much for watching. Stay tuned to Current Affairs for more such lessons daily.